Welcome to my YouTube channel. आज algebraic identities के अंतर्गत बीजगणित सर्वसमिका में ए माइनस बी क्यूब के बेस पर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है। ए माइनस बी क्यूब जो रहेगा वो आपका a cube minus b cube minus three a b और ए माइनस बी में रहेगा। इस बेस पे जो फर्स्ट प्रॉब्लम है आपकी रहेगी वो है x माइनस सेवन क्यूब। तो इसे इसी फॉर्मूले के बेस पे सॉल्व करेंगे। ए के प्लेस पे x और बी जो है वो आपके सेवन के इक्वल है। तो इसमें जो रहेगा आपका फर्स्टली ए के प्लेस पे जो आपने x का क्यूब किया है वो रहेगा x क्यूब। इसके बाद ये सेवन क्यूब जो बी के इक्वल है, थ्री फॉर्मूले के अकॉर्डिंग और x इंटू सेवन और फिर ब्रैकेट में x माइनस सेवन। एक्स का क्यूब जो है वो आपका एक्स क्यूब और सेवन का जो अब क्यूब रहेगा वो रहेगा three four three minus three को सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेंटी वन एक्स और ब्रैकेट में x minus seven. X cube minus three four three minus इस ट्वेंटी वन को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे। ट्वेंटी वन जो है इस एक्स से मल्टीप्लाई होकर ट्वेंटी वन एक्स इससे मल्टीप्लाई होकर twenty one x square minus है, अंदर ये मल्टीप्लाई होगा तो ये प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा और ट्वेंटी वन को सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, seven seven two seven fourteen x ये रहेगा। अब ये प्रॉब्लम्स यहाँ तक भी आंसर आता है और इससे आगे भी रहेगा। तो इसमें इसको बस आपको इसको डिसेंडिंग या असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना रहेगा। एक्स क्यूब पहले लेंगे, फिर एक्स स्क्वायर ले लेंगे, ये डिसेंडिंग ऑर्डर में, और प्लस वन फोर सेवन और माइनस थ्री फोर थ्री, ये इसका आंसर रहेगा। फर्स्ट ये प्रॉब्लम है आपकी, दोबारा देख लीजिए। सर्वसमिका ये फॉर्मूला रहेगा इसका ए माइनस बी क्यूब का B cube a cube b cube minus three a b bracket में ए माइनस बी। इसी बेस पे ये फर्स्ट प्रॉब्लम सॉल्व हुई है। एक्स के प्लेस पे ए लिया गया है और बी के प्लेस पे सेवन। इसका क्यूब करेंगे थ्री एक्स थ्री फॉर्मूले के अकॉर्डिंग और दोनों ये जो प्लेस पे ए और बी है इसको मल्टीप्लाई कर देंगे और एक्स माइनस सेवन ब्रैकेट में रहेगा। और अब जो है इसको इसका क्यूब करेंगे, माइनस ये हो गया, इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा और फिर इसको क्या है आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर दिया गया है। सेकेंड जो आपकी प्रॉब्लम है वो है एक्स माइनस वाई क्यूब, इसी को इसको भी इसी बेस पे सॉल्व किया जाएगा। आपको ए के प्लेस पे आप जो है वो टू है और वाई के प्लेस पे जो है वो बी है, तो कैसा रहेगा इसमें a cube minus y cube कर लेंगे और three into two into y और ब्रैकेट में टू माइनस वाई। टू का क्यूब आपका रहेगा टू टू सा फोर, फोर को टू से करेंगे eight, y cube minus six y, three two ज़ा सिक्स और ये आपका रहेगा टू माइनस वाई। अब ये एट माइनस वाई क्यूब, इस सिक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए ट्वेल्व वाई और इसको इससे करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स वाई स्क्वायर। बस इसको आपने उसी तरह डिसेंडिंग या असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर देंगे। वाई क्यूब प्लस का आपका हो गया six y square minus twelve y और प्लस के एट। आगे इसमें निगेटिव साइन ना हो, पूरे साइन को चेंज कर लीजिए। Y cube minus six y square, इसको प्लस में कर दीजिए, प्लस वाई और प्लस को माइनस में कर दीजिए, ये आंसर रहेगा। टू का स्क्वायर किया है, क्यूब किया है, वाई का क्यूब किया है, थ्री इसमें फॉर्मूले में रहेगा और ये माइनस में है। थ्री टू ज़ा कितना हो गया सिक्स, और इस सिक्स को टू से अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेल्व, और फिर सिक्स को वाई से कर देंगे तो छः वाई स्क्वायर।
माइनस वाई क्यूब, इसके बाद सेकेंड पावर वाला ले आइए, फिर सिंगल पावर वाला, और लास्ट में ये आपकी संख्या। और इसको फिर माइनस हटाने के लिए सबके साइन चेंज कर देंगे, प्लस में ये माइनस में ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया। तो ये इसकी फर्स्ट का सेकेंड भी है। इसी तरह आपका ये थर्ड आ रहा है। थर्ड में third three P minus four Q है, इसका क्यूब रहेगा। इसमें भी फर्स्ट डिजिट का आप उसी तरह क्यूब कर लेंगे, माइनस फोर क्यू, फिर माइनस आपका रहेगा three into three P into four Q और ब्रैकेट में three P minus four Q. Three का थ्री थ्री ज़ा नाइन, ट्वेंटी सेवन पी क्यूब हो जाएगा। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन ये आपका हो जाएगा sixty four cube minus three three ज़ा नाइन पी और नीचे हो जाएगा फोर क्यू, अंदर वही है three P minus four Q, ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन पी क्यूब, उसी ऐसे ही रहने दीजिए अभी क्यूब, इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, ये आपका हो जाएगा नाइन थ्री जा twenty seven P square four Q minus plus में कन्वर्ट हो जाएगा और इसको इससे कर देंगे नाइन पी और ये हो जाएगा आपका सिक्सटीन क्यू स्क्वायर। अब इसको भी इसी तरह असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लिया जाएगा, जैसे पहले सभी प्रॉब्लम्स की हैं। तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन पी क्यूब और इसके बाद पी वाला ही रख लीजिए जो आपका रहेगा twenty seven P square four Q और इसके बाद आपका माइनस में one sixty four Q cube और लास्ट में nine P sixteen Q square. तो ये आपका इस तरह ये प्रॉब्लम सॉल्व रहेगी। दोबारा से इसे फिर देख लीजिए। इसका क्यूब कर लिया, सेकंड डिजिट का आपने कर लिया, फॉर्मूले में आपके थ्री लगा हुआ ही है ऊपर जो है, और थ्री दोनों ए और बी के प्लेस पे ये वैल्यू पुटअप कर दी है और ये ब्रैकेट में दोनों चले गए। अब इसका क्यूब करा, थ्री का करेंगे ट्वेंटी सेवन और फोर का सिक्सटी फोर, थ्री थ्री सा नाइन, और ये आपका जो रहेगा नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, पी का पी क्यू स्क्वायर हो जाएगा और इसको इससे कर देंगे तो यहाँ प्लस रहेगा और नीचे का इससे कर देंगे, फोर फोर सा सिक्सटीन और ये क्यू स्क्वायर। अब इसे आपने डिसेंडिंग ऑर्डर में रख देना है। ये आपका कैसा रहेगा, यहाँ पे पी क्यूब पी स्क्वायर वाला, फिर क्यूब वाला और क्यू स्क्वायर वाला। इस तरह ये प्रॉब्लम इसकी सॉल्व हो जाएगी। इसी बेस पे एक दो प्रॉब्लम्स और हैं, वो भी सॉल्व इसी बेस पे होगी, तो पूरी ना करके बीच बीच की हैं। ऐसे ही आपका सेवन एक्स है और थ्री वाई क्यूब है। सेवन एक्स का क्यूब जो आप करेंगे तो seven x cube minus three y cube minus three into seven x three y और ये हो जाएगा seven x minus three y. Seven को इसका क्यूब करेंगे आपका आ जाएगा three four three minus twenty seven y cube minus ये जो आपका रहेगा थ्री थ्री जा nine no sixty three x y, seven x minus three y, three four three minus twenty seven y cube minus, अब इसको इसके अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे पूरे इसमें, इसके साथ भी और अंदर इसके साथ भी, ये मल्टीप्लाई आपका रहेगा। तो सिक्सटी थ्री की सेवन से कर देंगे, सेवन थ्री सा ट्वेंटी वन, वन हो गया और ये forty four, four four one रहेगा और इस एक्स के साथ करेंगे तो कितना आ जाएगा एक्स स्क्वायर और वाई का वाई ही रहेगा, प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, इसका इससे कर दीजिए multiply one eight nine x y square. अब इसे भी बस इसी तरह असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है। बस देख लीजिए, इसको इसका क्यूब कर लिया था, एक्स भी है इसके साथ, एक्स क्यूब ये लगा लीजिए, इसका किया ट्वेंटी सेवन वाई क्यूब, इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो सिक्सटी थ्री एक्स वाई, और फिर इसका आपने इसके साथ अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे इसका, और ये इससे जब करेंगे तो ये साइन माइनस का जो है प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसे डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर दीजिए, three four three x cube minus x वाला ले लीजिए, आपका रहेगा four, four four one x square y, और इसके बाद minus twenty seven y cube और plus one eight nine x y square, ये इसका आंसर रहेगा। तो इस तरह इसकी ये फर्स्ट फोर है। नेक्स्ट प्रॉब्लम जो है, नेक्स्ट प्रॉब्लम जो है वो x cube minus one upon x cube, इसकी वैल्यू आपको बतानी है, जबकि x minus one upon x जो है इसकी वैल्यू दी गई है ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव। तो ये कैलकुलेट करना है और इस बेस पे आप इसको करेंगे। तो इसमें x minus one upon x और ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव, इसमें दोनों तरफ इसका क्यूब कर लेंगे, घन कर लेंगे। तो इसमें इसका क्यूब जो करेंगे उसी फॉर्मूले पे आप इसको सॉल्व करेंगे। तो ये रहेगा एक्स क्यूब, सेकेंड नंबर का भी क्यूब कर लेंगे और minus three into x one upon x, पहला रखा आपने वैल्यू और दूसरी रखी, और ब्रैकेट में आपका रहेगा x minus one upon x और equal twenty four. Twenty four का जो क्यूब आप करेंगे, जिस समय ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को थ्री टाइम्स इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये नंबर्स आता है one three eight two four. ठीक है, ये आपका ये नंबर आएगा, इसको मल्टीप्लाई करके देखेंगे, चेक कर लेना, तो यही नंबर इसका ये आएगा one three eight ये इसकी वैल्यू आएगी one three eight two four और आपको इसका फाइव को भी थ्री टाइम्स कर देंगे तो ये आ जाएगा वन टू फाइव, एक सौ पच्चीस। अब x cube minus one upon x cube रखेंगे और इसमें ये x इस x से कट जाएगा और ये बच गया आपका थ्री और इस x minus one upon x की वैल्यू जो है वो कितनी है, ये रहेगी ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव रहेगी, तो इसकी जगह पे ये वैल्यू रख दी जाएगी। तो ये कितना रख दिया आपने ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव और इधर आपका राइट हैंड साइड पे one three eight two four upon कितना रहेगा वन टू फाइव। अब जो है ये इसकी वैल्यू तो निकालनी है तो इसको तो ऐसे ही रहने देंगे। तो ये कैसा रहेगा आपका x cube minus one x cube minus, अब आप क्या करेंगे थ्री को ट्वेंटी फोर से कर देंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर थ्री जा सेवेंटी टू अपॉन कितना हो जाएगा फाइव इक्वल किसके हो जाएगा one three eight two four upon one two five. X cube minus one upon x cube, क्योंकि ये इसी के वैल्यू तो हमें निकालनी ही है इस जगह पे, तो इसमें कैसा रहेगा अब इसको दाईं ओर ले जाएंगे और इस तरफ ले जाने पर राइट हैंड साइड पे इसको शिफ्ट करने पर one two four one two five एक सौ पच्चीस और ये इधर ले जाएंगे तो ये कितना हो जाएगा प्लस में सेवेंटी टू अपॉन फाइव। इसका एलसीएम ले लीजिए वन टू फाइव, ये वन टाइम्स जाएगा तो ये वैल्यू आपकी वैसे ही रहेगी one three eight two four और ये ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को सेवेंटी टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव को वन ट्वेंटी फाइव से पहले डिवाइड किया ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव को सेवेंटी टू से इसमें मल्टीप्लाई करने पर आपका जो आ जाएगा ये अठारह सौ, वन एट जीरो जीरो। इन दोनों को ऐड कर दिया जाएगा। ऐड करने पर ये वैल्यू आएगी one five six two four upon one two five. एक सौ पच्चीस को इससे भाग कर देंगे, भाग करने पे इसकी आंसर जो आएगा one two four point nine nine two answer रहेगा। दोबारा से इसे देख लीजिए क्या किया गया है।
ये आपको वैल्यू निकालनी है और इसमें x minus one upon x कितना दिया गया है? ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव। तो इसी को लेकर चलेंगे, इसको लेकर चलेंगे, इसकी दोनों तरफ राइट राइट और लेफ्ट साइड पे इसका क्यूब कर लिया जाएगा। क्यूब करने पर इसमें कैसा रहेगा, इसको उसी फार्मूले से ओपन कर देंगे। एक्स क्यूब सेकेंड वैल्यू का भी क्यूब कर लेंगे, three into x into one upon x और ब्रैकेट में x minus one upon x, और ट्वेंटी फोर को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करने पे ये आएगा, फाइव को थ्री टाइम्स करने पे ये आएगा और ये आपका रहेगा एक्स माइनस, क्योंकि ये तो निकालना ही है तो इसे करने का कोई, इसको कुछ चेंज करने का कोई मतलब ही नहीं है। इसकी जगह पे आपने यही रख दिया है चौबीस बटे पाँच और तीन है ही है और ये वैल्यू ऐसी रहेगी। अब नेक्स्ट उसमें इसको मल्टीप्लाई कर दिया और इसका इस साइड ले जाने पर ये माइनस की जगह पे क्या हो जाएगा, प्लस, और प्लस करके इसका एलसीएम ले लिया गया है। तो ये वैल्यू जो निकालनी है वो आपकी इस तरह आएगी। 125 लिया, इसका एलसीएम आया और ये आपका वन टाइम्स जाएगा तो ये इतना ही वैल्यू आएगी। और पाँच को इससे भाग करेंगे, पच्चीस आया, पच्चीस को सेवेंटी टू से मल्टीप्लाई करके अठारह सौ, इन दोनों को जोड़ के भाग करने पर आंसर आपका one two four point nine nine two रहेगा। अब इसके बाद ये जो वैल्यू इसमें आ रही है, अभी तक हम आपका दूसरी वैल्यू पुटअप कर रहे थे। अब जो है इसमें नंबर्स के अकॉर्डिंग इसी बेस पे उसी फार्मूला आपका वही रहेगा जो पीछे किया था। फिर मैं एक बार और इसके फार्मूले को लिख दे रही हूँ। जो फार्मूला रहेगा आपका उसी तरह रहेगा। आपका ये था एक्स क्यूब माइन एक्स के बेस पे कर लो या ए बी के, कोई फर्क नहीं है, माइनस थ्री एक्स वाई और ये रहेगा एक्स माइनस वाई। अब इसमें क्या करेंगे, इसे इसी फॉर्म में चेंज करेंगे। यदि हम क्या करते हैं, हंड्रेड में से टू सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो यही आपका आ जाएगा एक्स माइनस वाई क्यूब और ये इसका फार्मूला ये था, ये वैल्यू यही आ जाएगी। बस इसी को x की जगह पे सौ ले लीजिए, y की जगह पे टू ले लीजिए, तो ये कैसा आपका रहेगा। इसमें भी हंड्रेड का क्यूब कर लेंगे, माइनस टू का क्यूब, और कैसा रहेगा ये थ्री इंटू हंड्रेड इंटू टू, फिर हंड्रेड माइनस टू, और ये रहेगा सौ को तीन बार करेंगे तो सिक्स ज़ीरो हो जाएँगे, ये एट और ये आपका सिक्स हंड्रेड और हंड्रेड माइनस टू वही रहेगा नाइन्टी एट, और one two three four five six minus eight, इसको अंदर इसके मल्टीप्लाई कर देंगे तो नाइन्टी एट में जिस समय क्या करेंगे, एट को नाइन्टी एट को इससे मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका आता है five eight eight zero zero. Six hundred को नाइन्टी एट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आपका आएगा five eight eight zero zero. अब ऐसा करेंगे माइनस माइनस को ऐड कर लेंगे तो ये कितना आएगा आपका दो चार छः, इसको माइनस माइनस को ऐड करने पे माइनस ही आएगा five eight eight zero eight, और इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। और जब इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट किया जाएगा तो आपका eight zero eight eight five, तो ये आपका जो नंबर आएगा वो रहेगा टू नाइन वन वन और ये फोर नाइन। तो आंसर आपका क्या रहेगा, nine four one one nine two रहेगा। ये आंसर इसका रहेगा। देख लीजिए इसमें अब ये नंबर्स के अकॉर्डिंग चल रहा है, इसमें इसको इसी फॉर्म में कन्वर्ट कर लेना है। 98 में 100 में से दो सब्ट्रैक्ट कर दीजिए टू, तो 98 आ जाएगा। 100 का क्यूब करेंगे, टू का क्यूब, थ्री इसमें फॉर्मूले में ही है और एक्स और वाई की जगह पे ये दोनों नंबर रख दिए जाएँगे। ये ब्रैकेट में फिर दोबारा से वही हंड्रेड माइनस टू, इसका क्यूब करा, टू का क्यूब करा, इसको मल्टीप्लाई करा, नाइन्टी एट हंड्रेड में से वही था। इसमें सिक्स हंड्रेड को नाइन्टी एट से मल्टीप्लाई करके ये नंबर आया, माइनस माइनस को ऐड कर दिया, माइनस में ही आएगा और फिर इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो ये आंसर आपका आ जाएगा। इसी तरह इसमें नेक्स्ट प्रॉब्लम जो है वो पॉइंट में है और इसके अलावा एक दो सेम प्रॉब्लम भी है, तो उसको इसी बेस पे आप सॉल्व करेंगे। तो 99 जो आपका आएगा तो वो किस बेस पे आएगा, यदि हम क्या करते हैं टेन में से ज़ीरो पॉइंट वन सेपरेट कर देते हैं तो आपका नाइन्टी नाइन ही आ जाएगा। ये हंड्रेड में से हमने ज़ीरो वन इसका सेपरेट कर दिया है तो ये वन ले लेंगे इधर से बोरो तो ये नाइन्टी नाइन ही रहेगा, ठीक है? और इसी को हम सॉल्व कर लेंगे। पहले टेन का क्यूब करेंगे, माइनस ज़ीरो पॉइंट वन का cube, minus three into ten into zero point one रहा, और ten minus zero point one इस तरह ये रहेगा। टेन का क्यूब करेंगे थ्री टाइम्स ज़ीरो और इसमें one zero zero point three times zero left hand side कर लेंगे और इससे करेंगे इसको तो थ्री ही आएगा, थ्री पॉइंट ज़ीरो आएगा, इसको थ्री ही मानेंगे और ये नाइन पॉइंट नाइन आपका रहा। अब इसमें one zero zero point zero point zero zero nine और इसको इसके अंदर मल्टीप्लाई करने पर ट्वेंटी नाइन पॉइंट सेवन रहेगा। नाइन पॉइंट नाइन को क्या किया गया है, थ्री से बस मल्टीप्लाई करना है तो ये आपका ट्वेंटी नाइन अपॉइंट सेवन ही रहेगा। अब ये माइनस माइनस को उसी तरह ऐड कर लीजिएगा तो ये आपका आ जाएगा twenty nine point seven zero one, seven zero one point zero zero one में आपने twenty nine point seven add करना है, twenty nine point seven zero one इसका रहेगा। और इस थाउजेंड में से इसको सब्ट्रैक्ट करने पर जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा आपका nine seven zero point two nine nine, ठीक है। थाउजेंड में से आपको इसको सब्ट्रैक्ट कर देना है, थाउजेंड इस साइड रखिएगा, डेसिमल लगाइएगा और ये आपका रहेगा ट्वेंटी नाइन और सेवन ज़ीरो वन, तो इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा nine zero nine seven zero point two nine nine. दोबारा इसे देख लीजिए, नाइन पॉइंट नाइन का क्यूब से इसको सॉल्व कर रहे हैं, इसको किस में चेंज किया है, टेन में से यदि पॉइंट वन लेस करते हैं तो ये आ जाएगा आपका नंबर। टेन का क्यूब किया, इसका क्यूब थ्री इंटू दोनों नंबर्स रख दिए जाएंगे ब्रैकेट में, ये इसका क्यूब ओपन करेंगे, इसको किया और इसको इससे करने पे तीन आएगा, ठीक है, क्योंकि तीस आता है और फ़र्स्ट प्लेस के बाद आपको डेसिमल लगा देंगे तो ये थ्री ही आपका रहेगा नाइन पॉइंट नाइन। इसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया और इन दोनों को माइनस माइनस को ऐड करने पे गया आएगा, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये डिजिट आपकी रहेगी। लास्ट आपकी प्रॉब्लम जो है वो इस बेस पे है, इसी बेस से रिलेटेड एक दो और हैं तो वो इसी बेस पे हो जाएँगी। ये x minus Y आपका फोर है और एक्स वाई ट्वेंटी वन है और x minus Y cube की वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है। तो उसी तरह इसमें x minus y equal four दोनों और राइट और लेफ़्ट और इसका क्यूब कर लीजिए, इसका घन कर लिया जाएगा। तो इसमें क्या रहेगा, इसको उसी बेस पे खोलेंगे जो पीछे चलता आ रहा है। पहली संख्या का घन ले लेंगे, दूसरे का minus three into x into y और ब्रैकेट में x minus Y और चार का आप क्यूब करेंगे तो सिक्सटी फोर। तो x cube minus y cube, ये माइनस है, ब्रैकेट इस तरह है। ये minus three x y, x minus y sixty four. अब क्या किया जाएगा, इसे सॉल्व नहीं करेंगे। X और y की वैल्यू आपको ट्वेंटी फोर दी है तो एक्स वाई की जगह ट्वेंटी फोर रख दिया जाएगा। और x minus Y कितना दिया गया है, ये एक्स वाई ट्वेंटी वन दिया गया है और x minus Y इस जगह फोर रख दिया जाएगा। तो वैल्यू रखनी है और ये तो निकालना ही है, x cube minus y cube ये आ जाएगा। इसकी जगह पे एक्स वाई के जगह पे आपने क्या रख देना है, ट्वेंटी वन, और इसकी जगह पे क्या रख देना है, फोर। ये हो गया sixty four. X cube minus y cube और इस सबको मल्टीप्लाई कर देंगे तो इनको मल्टीप्लाई करने पर आ रहा आएगा two five two, two hundred fifty two और ये हो जाएगा sixty four. X cube minus y cube और इसको इधर ले जाइए, सिक्सटी फोर प्लस कितना हो जाएगा two five two. X cube minus y cube, ये क्यूब है, बराबर जो हो जाएगा इन दोनों को ऐड करके तीन सौ सोलह, ये इसका आंसर रहेगा। दोबारा देख लीजिए इसमें प्रॉब्लम को आपको कैसे करना है, x minus Y और एक्स वाई की वैल्यू भी दी गई है, ये निकालना है। तो इन दोनों का दोनों तरफ़ घन कर लिया है, क्यूब लेके x cube y cube, three x y, x minus y और सिक्सटी फोर। इसका क्यूब क्या, इसका क्यूब क्या, थ्री एक्स वाई ये रखा, ये ऐसी इसकी वैल्यू इसकी जगह एक्स वाई की जगह इक्कीस रख दिया और एक्स माइनस वाई की जगह पे फोर, ये सिक्सटी फोर। इस सबको मल्टीप्लाई किया, इधर इसके ले गए, प्लस कर दिया और तीन सौ सोलह इसका आंसर आ गया। तो ये हमारी जो algebraic identities थी या बीजगणितीय सर्वसमिका थी, उसकी प्रॉब्लम्स जो है वो पूरी सॉल्व हो गई हैं। और thank you for watching my video.